Welcome to vipshu academy. आज जो आप लोगों की worksheet आई है worksheet नंबर 22 है। worksheet नंबर 22 है, साइंस की है, class 8 के लिए है, 16 दिसंबर 2020 के लिए worksheet आई है। टॉपिक है लाइट। तो ये वही है लास्ट वीक का जो worksheet थी, टॉपिक था, वही कंटिन्यूशन में इस ये worksheet आई है, उसी कंटिन्यूशन में। तो इसमें जो सब टॉपिक है आप लोगों का वो है मल्टीपल इमेजेस। मल्टीपल इमेजेस कैसे बनती है वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं। देखो, reflected reflected light rays can be reflected again if incident on another mirror. जो रिफ्लेक्ट लाइट, जो कि लाइट रिफ्लेक्ट हुई है वो फिर दोबारा से वो जो है reflected light rays can be reflected. जो रिफ्लेक्ट लाइट जो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों में लाइट जाती है ना, वो दोबारा से रिफ्लेक्ट हो सकती है अगर वो दूसरे मिरर पर भी इंसिडेंट कर दे तो। ठीक है, इंसिडेंट मतलब उससे उससे टकराए दूसरे, यानी कि दो मिरर का केस हो जाए तो दो मिरर के केस में मल्टीपल इमेजेस बनती है, सिंपल भाषा में हम ये कह सकते हैं। तो इसमें जो है reflected light can be reflected again, जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो हमेशा रिफ्लेक्ट दोबारा से रिफ्लेक्ट कर सकती है। Recall the last time you visited a hair dresser. आप उस समय को याद कीजिए जब आप पिछली बार अपने हेयर ड्रेसर के पास में गए थे। She और he makes you sit in front of a mirror. उन्होंने आपको किसी मिरर के सामने बिठाया होगा। After your hair cut is complete, जब आपका हेयर कट कंप्लीट हो गया था, ही और she holds a mirror behind you to show you how the hair has been cut. तो उन्होंने आपके पीछे, आपके सर के पीछे खड़े होकर मिरर दिखाया होगा कि आपका जो पीछे से लुक आया, आपके बालों का बालों का हेयर कट कैसा आया, वो दिखाने के लिए। Could you see the hair at the back of your head. तो इस तरह से क्यों, तो क्या आप अपना पीछे का जो हेयर स्टाइल वो देख सक रहे थे? जी हाँ, बिल्कुल देख सकते हैं ना, आप सभी ने एक्सपीरियंस किया होगा। तो उसके बाद the reflected light rays can be reflected again. तो इस पूरी एक्टिविटी से हमें ये पता चलता है कि जो रिफ्लेक्ट हुई है लाइट, अगर उसके आगे उसके सामने एक और मिरर रख दिया जाए तो वो रिफ्लेक्टेड रे दोबारा से रिफ्लेक्ट हो सकती है। ठीक है, if incident on another mirror and form multiple images. और इस तरह से जो रिफ्लेक्टेड रे होती है दोबारा से जब जब रिफ्लेक्ट होती है तो वो मल्टीपल इमेजेस बनाती है। The number of image formed will depends on the angle between the mirrors. किसी भी दो मिरर के बीच में कितनी इमेज बनेगी, कितनी इमेज बनेगी वो डिपेंड करता है कि मिरर्स को किस एंगल पर रखा गया है। तो आपने क्लास सिक्स्थ में जो है पेरिस्कोप के बारे में पढ़ा होगा। पेरिस्कोप क्या होता है? Periscope is a device that works on the multiple reflections. Periscope जो है मल्टीपल रिफ्लेक्शंस में ही काम करता है। The periscope makes use of two plane mirrors. उसमें दो प्लेन मिरर्स का यूज़ करते हैं जो कि एक एंगल पर रखा जाता है। ठीक है, पेरिस्कोप का जो काम होता है वो सबमरीन्स, यानी कि जो नदी तला नदी समुद्र के नीचे जो सबमरीन्स होते हैं, नीचे जो हमारे जो जल के जीव होते हैं, जल जीव होते हैं जो नीचे मछलियाँ वगैरह होती हैं और भी बहुत सारे समुद्री जीव होते हैं, उन सबको देखने के लिए पेरिस्कोप का यूज़ किया जाता है और टैंक्स वगैरह में यूज़ किया जाता है। और सोल्जर जो है अपने बंकर्स के अंदर जहाँ पे सैनिक अपनी ड्यूटी के दौरान तैनात होते हैं उन्हें बंकर कहते हैं। वहाँ बंकर से अपने जो दूसरी जगह का व्यू देखने के लिए जो उनकी रेंज में नहीं होता डायरेक्ट देखना, उसको वहाँ से अपने बंकर से पेरिस्कोप के थ्रू ही देखते हैं। ठीक है, उसके बाद में हम पढ़ेंगे क्लाइडोस्कोप के बारे में। Kaleidoscope works on multiple image. Kaleidoscope भी मल्टीपल इमेज पर काम करता है और form image formation due to multiple, उसमें भी मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होता है। तो क्लाइडोस्कोप बनाना हम सीखते हैं। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले देखो, सबसे पहले हम तीन प्लेन मिरर लेंगे। ये देखो इस फर्स्ट पिक्चर में तीन तरह की प्लेन मिरर लेंगे, ठीक है, and join them as shown in figure, और उसको हम इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, मतलब कि एक पिरामिड जैसा बना लेंगे। उसके बाद स्लिप द रबर बैंड, इसके चारों तरफ हम रबर बैंड लगा लेंगे ताकि ये खिसके ना। Fix this triangular tube in a cylinder, और जो ये बन गया इसको हमें इसके अंदर सिलेंड्रिकल ट्यूब के अंदर डालना है, यानी कि ये मोटा सा चार्ट पेपर से हम ये सिलेंडर बना लेंगे और उसके अंदर इसको, इसके अंदर इसको प्लेस करना है। Place one of the triangular glass plate at one end, उसके बाद एक ट्रायंगुलर ग्लास प्लेट जो ये वाला है इसको हमें एक एंड पर लगाना है। Then now place some multi coloured bangles pieces over it, इसके ऊपर, इसके ऊपर अंदर की साइड से, अंदर की साइड से हमें कुछ मल्टी कलर चूड़ियों के टुकड़े डालने हैं, ठीक है। ये दूसरी साइड से यहाँ से डाल देना इसके चूड़ी के टुकड़े जो कि इस नीचे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, now cover this end of the tube with another triangular glass plate covered with tracing paper. तो ये थोड़ा सा जो है बेटा अंदर की साइड में जाएगा और हमें जब इसको हम सिलेंडर में प्लेस कर देंगे तो हमें दूसरा एक और लेना है, ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर ग्लास प्लेट लेनी है जिसको कि ट्रेसिंग पेपर से हमने कवर करा होगा। And cover the other end, दूसरा एंड को, ट्यूब के दूसरे एंड को हमें कवर करना है कार्डबोर्ड पर, और वो भी ऐसे कार्डबोर्ड पर जिसमें कि एक होल होगा। Cardboard sheet make a hole in the centre, उसके सेंटर में एक होल बनाना है जिसमें से कि हम देखेंगे उस कांच के टुकड़ों को, ठीक है। और इस तरह से क्लाइडोस्कोप जो है रेडी हो जाएगा और जब हम उसमें से देखेंगे तो अलग-अलग तरह के डिज़ाइंस जो है निकल कर आएंगे, ठीक है। आप लोग ट्राई करना, घर पर लॉकडाउन है तो आप लोगों का टाइम पास भी हो जाएगा और इसमें मज़ा आएगा। आप लोग घर पर क्लाइडोस्कोप बनाने की कोशिश करना सही बच्चे, ठीक। तो अब हम इसके एक्सरसाइज कर लेते हैं। What is periscope, where it is used. Periscope क्या होता है और कहाँ कहाँ ये यूज़ होता है। तो इसका फर्स्ट का आंसर देखो, हमने ऊपर ही पढ़ा था ना, इसका हमने पढ़ा था, ये देखो ये रहा फर्स्ट का answer. Periscope is a device that works on the multiple reflections, और यहाँ से periscopes are use in submarines. यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा पैराग्राफ लिखेंगे तो ये आपका जो है फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा कंप्लीट लिखना है। देन आपका सेकंड क्वेश्चन क्या है, how can you see your trimmed hair off your back when you go to the hair dresser. आप जब हेयर ड्रेसर के पास में जाते हैं तो अपने पीछे की कटिंग आप कैसे देखते हैं, तो इसका आंसर यहाँ पर है। देखो सबसे स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था, देखो यहाँ से लिखेंगे when I visited a hair dresser she और ही मेक्स मी, ठीक है, यू को काट के me sit in front of a mirror after you और काट के माई, ठीक है, after my hair cut is complete she और he holds a mirror behind me, फिर से यू काट के me to show me how the hair has been cut and hence, and hence लगा देना, and hence I could see the hair at the back of my head. ये आपका जो है बेटा सेकंड का आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से बता देती हूँ, देखो पहले लिखना when I visited a hair dresser she और ही मेक्स यू, जहाँ जहाँ पर भी यू लिखा है वहाँ वहाँ पर मी कर देना, me sit in front of a mirror after my, फिर से यू और काट के my, after my hair cut is complete she और he holds a mirror behind me, you काटा फिर मी आ गया, टू शो मी, ठीक है, जहाँ जहाँ यू और योर लिखा है मी और माई कर देना। How the hair has been cut and, and hence, इसके बाद लिखना है एंड हेंस, ये लिखना है and hence I could see the hair at the back of my head, ठीक है, यू और काट के फिर से माई लिखना है यहाँ पर, बैक ऑफ माई हेड, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सेकंड का आंसर। आई होप कि ये सेकंड का आंसर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक लिखना है, बस जहाँ पर यू और यू आर है वहाँ पे मी और माई करना है, ठीक है। तो अब चलते हैं थर्ड की तरफ। देखो describe the construction of kaleidoscope, कैसे बनता है क्लाइडोस्कोप वो आप लोगों को बताना है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका कंस्ट्रक्शन है, ये पूरा का पूरा यहाँ से देखो, यहाँ से लिखना है रिक्वायर्ड मटेरियल क्या क्या है, यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये पूरा का पूरा आपका थर्ड का आ जाएगा। ये सारा कंस्ट्रक्शन का है बेटा, ये सारा कंस्ट्रक्शन का है पॉइंट, ठीक है। तो ये जो है आपका थर्ड का है, थर्ड का आंसर है। यहाँ से रिक्वायर्ड से लेकर यहाँ तक पूरा आपको लिखना होगा। ये पूरा कंस्ट्रक्शन बताया किस तरह से क्लाइडोस्कोप आपका बनेगा, ठीक है।
उसके बाद जो फोर्थ है, how many images, how many images of a candle will be formed if it is placed between two parallel mirrors separated by 40 centimeter। अगर दो प्लेन मिरर्स हैं जो कि 40 सेंटीमीटर का डिफरेंस है उन दोनों के बीच में और पैरेलल है, ध्यान रखना पैरेलल है तो कितनी इमेजेस बनेंगी, कोई एंगल नहीं है यानी कि पैरेलल है, ठीक है, तो कितनी इमेज बनेगी, इन्फिनाइट। जब पैरेलल, अ, मिरर्स होती हैं तो इन्फिनाइट बनती हैं बेटा, इन्फिनाइट, इन्फिनाइट मतलब कोई अंत ही नहीं है, इतनी सारी इमेजेस बन जाएगी, इन्फिनाइट। हाउ मैनी काट के लिखना है, infinite images of a candle will be formed if it is place between two parallel mirror separated by 40 centimetre. बस ये पूरी लाइन सेम उतार देना, बस हाउ मैनी काट के इन्फिनाइट लिख देना, infinite images of a candle will be formed से लेकर 40 सेंटीमीटर तक ये फोर्थ का आंसर हो जाएगा। आई होप कि आप लोगों को ये worksheet अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर समझ आ गई हो, होगी आप लोगों को तो अपनी कॉपीज़ में कीजिए। Give thumbs up to this video and do subscribe to this channel for many more such videos. So till next week and next worksheet, goodbye from here. Take care, stay home and stay safe. Thank you so much.